नमस्कार दोस्तों स्वागत है आप सभी का मेनिक्स ओफ नेम्स में आज किस वीडियो में जानेंगे कि मनिक नाम करत क्या होता है मनिक नाम के लड़कों का बेक्तित वयमून का रासी फल क्या होता है आज किस वीडियो का माध्यम से हम लोग जानेंगे दोस्तों इसे पहले एक मैं वीडियो के स्टार्ट करूँ आप लोग वीडियो को लाइक और हमारी चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए ताकि आपको डेली ऐसे ने ने वीडियो देखने का मौका मिल जाए चलिए दोस्तों वीडियो को सुरू करते हैं और मरीक नाम का अर्थ जानते हैं दोस्तों मरीक नाम का जो अर्थ होता है वो रत्ने लाल मनी होता है जिसे के हम लोग मनी कहते हैं और बात कर लेते हैं मनिक नाम के लड़कों के उनके लखी नमबर के बारे में यानि के इनके सूप अंग के बारे में तेनके लखी नमबर चार होता है दोस्तों बात कर लेते हैं इनके लिंग के बारे में तो दोस्तों ये जो लिंग है आपको ऐसे खुदी पता चला है कि ये लिंग जो है लड़के है दोस्तों और नेक्स्ट बात करें तो धर्म के बारे में तो इनका जो धर्म होता है ये हिंदू धर्म में इनका लड़कों का नाम होता है और दोस्तों आगे चले तो फिर आगे जो है इनका रासी इनका जो रासी होता है वो सिंग रासी होता है जियां दोस्तों इनका रासी जो होगा वो सिंग रासी होगा और साथी सता करम लोग बात कर लें सूब रंग के बारे में तो इनका जो सूब रंग होता है व स्वामी ग्रह के बारे में इनका जो स्वामी ग्रह होता है वो सुर्या होता है जियां दोस्तों और नेक्स्ट जो है वो है मित्र रासी इनका जो मित्र रासी होता है वो मेश कन्या धनु होता है मित्र रासी जियां दोस्तों तो अगर इनके हम रासी के बारे में फूल डीटेल मैं बात करें तो इनका जो रासी है वो इस नाम की रासी सिंग है इसके जातक नीडर प्रकर्मी कर्मठ नीती के अनुसार अचारन करने वाला खान पान डेश बिदेश भ्रहमन का सौक रखने वाला शिग्र उतेजित होने की प्रवरिती को भी हर स्थीती को संभालने वाला तो ये कुछ खास बाते थी जो कि इस नाम से रिलेटेड था दोस्तों अगर आपको ये वीडियो पसंद आता है तो आप लोग वीडियो को लाइक और हमारी चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए ताकि आपको हर वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले देखने को मिल जाए दोस्तों और वीडियो को जाता से जादा अपने दोस्तों के पास सेयर करिये ताकि हमें भी थोरा सपोर्ट मिले और दोस्तों वीडियो में नीचे एक कॉमेंट सेक्षन है उसमें कॉमेंट सेक्षन में प्यारा से कॉमेंट कर दीजिए तब तके लिए मिलते हैं अगले नाम और अर्थ के साथ तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद